बॉलिवुट की फैमस अदाकारा करीना कपूर खान हमेशा ही चर्चा में बनी रहती हैं करीना जहां एक ओर प्रोफेशनल लाइफ के चलते लाइम लाइट बटोरती हुई नजर आती हैं तो वहीं अपनी पर्सनल लाइफ के चलते भी इस बीच अगर देखा जाए तो करीना अपने रिस्तों को भी बखुबी निभाती हुई नजर आती हैं करीना कपूर खान अपनी स्तास और बॉलिवुट की फैमस एक्टरस शर्मिला टैगोर के साथ भी बेहत प्यारा सा बॉंड शेयर करती हैं वही दूसरी ओर शर्मिला भी अपनी बहु करीना कपूर से बेहत प्यार करती हैं करीना की तारीफ करती हुई नजर आती हैं लेकिन एक वक्त ऐसा भी आया जब शर्मिला टैगोर नाराज होती हुई नजर आई जानकारी के लिए आपको बता दें ये वक्त था तब का जब शर्मिला टैगोर करीना कपूर खान की रेडियो शो वाट वोमेंड पॉंड में पहली गैस्ट बनकर पहुँची थी और इस दोरान करीना ने शर्मिला टैगोर से कई सवाल किये थे वही करीना ने शर्मिला टैगोर से उनकी बिकनी पहने पर भी बात की थी करीना ने उनसे सवाल पूछा था कि आपकी रेल लाइफ से रेल लाइफ की तरफ आते हैं मुझे जहां तक लगता है कि आप वह पहली एक्टरस हैं जिन्होंने स्वीम सून पहन के बस करीना यہां तक ही बोल पाई थी कि आगे शर्मिला कहती है कि मुझे लगता है कि इस से मैं कभी नहीं उभर पाऊंगी मुझे लगता है कि पूरा इतिहास बस इसी के बारे में लिखा जाएगा तो शर्मिला टैगोर और उनकी बिकनी शर्मिला टैगोर यहां पर नाराजगी चाहिर करती हुई नजर आई लेकिन करीना ने बदले में तुरंत उनकी तारीफ की करीना कहती है कि नहीं पर मुझे लगता है कि ये एक आइकोनिक मूमेंट था हमारी जनरेशन के लोग इसे ऐसे देखते हैं कि ओ माई गॉड कोई बिक्नी में इतना खुपसूरत लग सकता है बदले में शर्मिला कहती है हाँ अब आप भले ही ऐसा कहें इतना ही नहीं करीना ने आगे शर्मिला से एक और सवाल पूछा उन्होंने कहा कि मैं जानना चाहती हूँ कि उस समय लोगों का रेक्शन क्या था क्योंकि आपकी तब शादी होने वाली थी बदले में शर्मिला टेगोर जबाब देती हैं और कहती हैं मैं लंदन में थी और बापिस आई तब तक मैगजीन में छप चुका था शुक्र है कि उस समय सोशल मेडिया नहीं था इसके बारे में खूब बाते हो रही थी और तब उस दोरान मुझे निर्माता निर्देशक शक्ती स्तामन्त ने कॉल किया और उन्होंने मुझे बुलाया कि जल्दी मिलने आओ जरूरी बात करनी है उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हें बता है तुमने क्या किया है तुम्हें लगता है कि तुमने सही किया है ये सब तुम्हें सूट नहीं करता ये बहुत गलत हुआ हमें अब कुछ करना पड़ेगा पर मुझे लगा कि मैं बहुत अच्छी लग रही थी शैमिला आगे कहती हैं कि तो उन्होंने मुझे कहा कि हीरोई ने ऐसा नहीं करती हमें ऐसे सुधारना पड़ेगा नहीं तो तुम्हारा करियर खत्म हो जाएगा और फिर मैंने परिशान होकर मनसूर अली खान बटोदी को टेलिग्राम लिखा और उन्होंने मुझे जवाब दिया कि इससे फर्क नहीं पड़ता मुझे पूरा विश्वास है कि तुम बहुत सुन्दर लग रही हो और उस वक्त वो बहुत ही सपोर्टिव था और इस तरीकी से करीना कपूर खान के साम ने नाराज की चाहिर करती देखी गई शर्मिला टेगॉर तो वहीं उन्होंने अपनी जिंदिगी से चुड़े हुए इस राज का खुलासा भी किया वेल दोस्तों करीना हमेशा ही अपनी स्तास शर्मिला टेगॉर के साथ बहुत प्यारा सापॉंट शेयर करती हैं ऐसी तमाम तस्वीरे और वीडियोज वाइरल होती रहती हैं जिसमें करीना अपनी स्तास शर्मिला टेगॉर पर प्यार लोटाती हैं तो वहीं शर्मिला भी बहु करीन से बेहत प्यार करती हैं हमारे इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखे रहें नेक्स्ट नाइन नीमस